हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत वेलकम। तो बच्चों, आज हम करने लगे हैं नया चैप्टर क्लास सेकंड की माय लिविंग वर्ल्ड बुक है, जिसका चैप्टर नंबर थ्री है आर फूड। अगर आपको भी प्रॉब्लम आ रही है फूड चैप्टर को समझने में तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, आपको पूरी तरह क्लैरिटी हो जाएगी। तो पिछले क्लास में हमने पढ़ा था कि जो फूड होता है वो हर लिविंग बीइंग, ज़िंदा रहने वाली चीज़ों के लिए, ज़िंदा रहने वाले लोगों के लिए, एनिमल्स के लिए, बर्ड्स के लिए, सबके लिए फूड ज़रूरी होता है उनके ग्रोथ के लिए। तो आज हम आगे पढ़ेंगे। We eat food to live and to grow. हम ये जो फूड होता है, खाना, हम क्यों खाते हैं? ज़िंदा रहने के लिए, कि हम ज़िंदा रह सकें, हम बढ़ सकें। फूड गिव्स अस एनर्जी। और अगर हम खाना खाएंगे उससे हमें क्या मिलती है? ताकत मिलती है, एनर्जी मिलती है। एनर्जी का मतलब क्या होता है? ताकत। Food keeps us healthy and makes us strong. और खाना हमें क्या तंदुरुस्त रखता है और हमें तंद-, हेल्दी रखता है और हमें तंदुरुस्त बनाता है। We eat different types of food. We get food from plants and animals. और कई तरह का खाना होता है, पर अब क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि खाना आता कहाँ से है? जो हम खाना खाते हैं घर में वो कहाँ से आता है? कुछ तो प्लांट्स से मिलता है, कुछ हमें एनिमल से मिलता है। Things we get from plants are called plants product. जो भी खाना हमें फूड प्लांट्स से मिलता है वो हमें वो उन, अ, क्या बोलते हैं उनको? प्लांट्स प्रोडक्ट्स। जैसे वीट है, वीट का क्या होता है? ऐसे खेत में इसे ये उगाया जाता है। अन्न, वीट किसको बोलते हैं? अन्न। फिर इसको चक्की में पीस के इसका आटा बनता है। तो ये क्या हो गया? Plant product. And the things which we get from animals are called animal products. और जो थिंग्स जो हमें एनिमल से मिलती है, जानवरों से मिलती हैं, उनको हम एनिमल्स प्रोडक्ट्स बोलते हैं। जैसे कि एग्स, एग्स हमें कौन देता है? हेन देती है। तो इसको क्या बोलेंगे? ये हमारा एनिमल प्रोडक्ट हो गया। आगे हम पढ़ेंगे different type of food we get from plants. अब कौन-कौन सी चीज़ें हमें प्लांट से मिलती हैं? Plant give us fruits, vegetable, grains and pulses. They also give us nuts and oil. तो प्लांट से हमें क्या मिलता है? ग्रेन। ग्रेन में क्या आता है? वीट प्लांट, वीट, कनक, फ्लोर, इसका आटा, फिर चपाती पहले क्या होती है? कनक जो प्लांट खेत में उगाई जाती है उसको पिसवाकर चक्की में उसका आटा बनता है, तो आटे से क्या बनती है? चपाती। तो ये हमें प्लांट से मिले grains. Grains are use to make chapati, biscuit and bread etcetera. Grain से क्या बनती है? चपाती, बिस्किट भी बनाए जाते हैं, आटे के बिस्किट भी बनाए जाते हैं और ब्रेड भी बनती है आटे की। सेकेंड पल्सेस। पल्सेस क्या होते हैं? दालें। पल्सेस क्या होती हैं? दालें। Pulses are use to make dal, rasam, sambar. ये पल्सेस का क्या है? ये भी हम प्लांट उगाते हैं। उस जो ये सीड्स होते हैं उनको हम दालें, इसको दाल बोला जाता है। ये जो छोटे छोटे सीड्स दालें देखिए ना, घर में मम्मा बनाती है, तो वो छोटी छोटी जो दालें हैं वो ये पल्स सीड्स होते हैं। उसके बाद उसको बनाकर क्या बनती है? दाल। तो हमें प्लांट्स पल्सेस किन किन चीज़ों में यूज़ होते हैं? दाल बनाने में, रसम बनाने में और सांभर बनाने में, इन चीज़ों में दालें यूज़ होती हैं। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, ये भी हमें प्लांट से मिलते हैं। Plants give us fruits, we eat fresh fruits, we also make juice from the fruits. हमें ये सारी चीज़ें कहाँ से मिलती हैं? फ्रूट्स और वेजिटेबल्स प्लांट्स से। हम उनको यहाँ प्लांट से लेते हैं, कुक्ड उसको बनाते हैं और खाते हैं। कुछ वेजिटेबल्स हम बिना कुक किए भी खाते हैं और कईयों को कुक करके खाते हैं। जो बिना कुक किए खाई जाती हैं उनको हम सैलेड बोलते हैं। Some vegetables can be eaten raw. We also make soups of vegetables और उनकी हम सूप भी बनाकर पीते हैं। नेक्स्ट आ जाता है नट्स। नट्स में क्या आते हैं? जो आप पीनट्स खाते हो, मूंगफली खाते हो, आलमंड्स, बादाम, कैश्यू नट्स, काजू, वॉलनट्स, अखरोट, ये सारे जो चीज़ें हैं ये हमें इनके प्लांट्स होते हैं, ये हमें मिलते हैं। और ये कब खाए जाते हैं? विंटर्स में, जब ज़्यादा चीज़ें, जब ज़्यादा सर्दी होती है तो इन चीज़ों को खाने से हमें बॉडी में गर्माहट महसूस होती है, हमें सर्दी कम लगती है। We also get oil from them. और इनका जो बादाम में से भी ऑयल निकाला जाता है, ये पीनट्स में से भी ऑयल निकाला जाता है, तो इनका जो ऑयल होता है फर्दर कहाँ यूज़ होता है? हमें ये बॉडी पे लगाने के लिए, बादाम या वैसे भी खाने के लिए ये यूज़ होता है। तो नट्स आ गए, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आ गई, ग्रेन्स आ गए, पल्सेस आ गए, ये हमें प्लांट से मिलते हैं। ऑयल्स, अब यहाँ पे हमने बात की थी पीनट की, मूंगफली की, तो पीनट ऑयल, ये सनफ्लावर, ये सनफ्लावर एक फ्लावर होता है, इसका जो ऑयल बनाया जाता है ये हम खाने में सब्जियों में यूज़, इससे सब्जियां बनती हैं, इसके इस ऑयल में सब्जियां बनाई जाती हैं। वेजिटेबल्स, मस्टर्ड ऑयल, सरसों के ऑयल, सरसों के फूल होते हैं, ये प्लांट होता है, इसका ऑयल निकाल के हम क्या यूज़ करते हैं वेजिटेबल्स बनाने में।
Coconut oil. Coconut, ये कोकोनट का पेड़ होता है, इसके ये आपने देखा होगा घर में कोकोनट आता है, तो कोकोनट का ऑयल बनाया जाता है, ये भी इस वेजिटेबल्स में यूज़ होता है। तो प्लांट से हमें कौन-कौन सी चीज़ें मिलती हैं? प्लांट से हमें pulses, grains, fruit and vegetables, nuts and oils. तो ये थे हमारे food we get from plants. Next video में हम कवर करेंगे food we get from animals. Till then, bye bye, thank you.